Welcome to new lesson. इस लेसन में हम बात करेंगे कि कैसे आप dynamic search ads रन कर सकते हो। dynamic search ads क्या होती हैं? तो dynamic search ads के अंदर आपको गूगल को जस्ट अपना वेबसाइट का एड्रेस देना होता है, ठीक है, and using that Google automatically headline, URL सारी चीजें जनरेट कर देता है। आपको जस्ट लिखना होता है डिस्क्रिप्शन, ठीक है जी, आपको जस्ट डिस्क्रिप्शन लिखना होता है और बाकी चीजें गूगल खुद ऑटोमेटिकली जनरेट कर देता है। इसको हम कहते हैं dynamic search ads, ठीक है। अब ये देखो, dynamic search ads के साथ दिक्कत क्या है कि इस पे आपका कंप्लीट कंट्रोल नहीं है, ठीक है। जो dynamic search ads हैं इस पे आपका कंप्लीट कंट्रोल नहीं है, प्लस dynamic search ads जो हैं वो उन websites के लिए रिकमेंडेड हैं बस जो वेबसाइट जल्दी चेंज नहीं होती। मतलब अगर आपकी वेबसाइट है और उस पर फ्रीक्वेंटली चेंजेस हो रहे हैं, है ना, तो आपके लिए dynamic search ads रिकमेंडेड नहीं है। dynamic search ads बस उसके लिए रिकमेंडेड है जिसकी साइट्स पे फ्रीक्वेंटली सर्चेस नहीं होते, मतलब फ्रीक्वेंटली चेंजेस नहीं होते, राइट। प्लस एक और दिक्कत क्या है dynamic search ads के साथ कि dynamic search ads जब आप रन करते हो तो गूगल जो है वो कीवर्ड जो है वो आपके वेबसाइट से फेच करता है, राइट। तो अगर आपकी वेबसाइट ऐसी है जहां keywords रिपीट नहीं हो रहे, देन गूगल को कई बार ये प्रॉब्लम होगी समझने में कि जो आपकी वेबसाइट है या जो आपका पेज है उसका थीम क्या है, वो किस कीवर्ड के बारे में है। और जब ऐसा होगा तो गूगल सही keywords नहीं दिखा पाएगा और आपके पास सही ट्रैफिक नहीं आएगा, है ना। तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है, राइट। तो चलिए हम देखते हैं कि dynamic search ads आप बना कैसे सकते हो, ठीक है। तो dynamic search ads बनाने के लिए आपको सिंपल जाना है प्लस और न्यू कैंपेन और create a campaign without a goal, और आपको सर्च ही लेना है, राइट। और यहाँ पे आपको कुछ लेने की जरूरत नहीं है, आप सीधे कर दो कंटिन्यू। और बाकी जैसे आपने सर्च एड बनाया था सेम वैसे ही बनाना है, कोई अलग चीज नहीं है, बस एक चीज का फर्क है जहां पे आपको ध्यान देना है, बाकी सारी चीजें सेम है। सर्च एड और इसमें कोई फर्क नहीं है, जो मेन था वो मैंने आपको बता दिया, और नेटवर्क वगैरह जो भी हम चूज करते थे वो सारी चीजें आपको पता है। जस्ट आपको करना क्या है, जब आप आओगे शो मोर सेटिंग्स में यहाँ पे, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, देखो dynamic search ads सेटिंग, ठीक है, ऑप्शन आ रहा है dynamic search ads settings, right. तो आपको इसे क्लिक करना है और देन गूगल आपसे पूछ रहा है आपके डोमेन का नाम, कि क्या आपका डोमेन है, राइट। तो ये रहा मेरा डोमेन, तो ये डोमेन मैंने कर लिया कॉपी और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है।
और ये सब हटा दिया मैंने, जस्ट रूट डोमेन डाल दिया मैंने, ठीक है। देन लैंग्वेज सेलेक्ट कर ली, क्या लैंग्वेज है, तो इंग्लिश है। और सेलेक्ट अ टारगेटिंग सोर्स। अब देखो टारगेटिंग के लिए तीन तरीके हैं गूगल के पास। पहला, use Google index of my website. अब गूगल ने मेरी वेबसाइट इंडेक्स कर रखी होगी, है ना, गूगल पे, तो ये कह रहा है कि क्या जो गूगल ने वेबसाइट इंडेक्स की हुई है मैं वो सारी इंफॉर्मेशन यूज करूं। दूसरी कह रहा है कि URL from my page feed, अगर मैंने कोई पेज फीड बनाया है तो वो मैं यूआरएल सेलेक्ट कर सकता हूं और मैं उन्हें ही बस ऐड दिखा सकता हूं, उन यूआरएल्स पे ऐड दिखा सकता हूं। तो ये हम कल के लेसन में सीखेंगे कि कैसे आप ये पेज फीड बना सकते हो, कैसे यूआरएल बना सकते हो। And then last one is use URL from Google index as well as जो आपने पेज फीड दी है ना। तो तीन ऑप्शन है। पहला, जो कि आपकी गूगल ने वेबसाइट इंडेक्स की है, खाली वो इंफॉर्मेशन यूज करे। दूसरा, जो भी आपका आपने पेज फीड बनाया है गूगल पे, गूगल वो इंफॉर्मेशन यूज करे। And the last one is जो भी आपका पेज फीड है प्लस जो भी गूगल ने इंडेक्स किया है, वो दोनों का कॉम्बिनेशन यूज करे, राइट। आगे सारी चीजें सेम है जैसी आप करते आए हो। यहाँ पे जस्ट आपको बजट लिखना है, बाकी सारी चीजें आपको पता है। बिडिंग हम यहाँ से चेंज कर लेते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम मैनुअल सीपीसी ही यूज करेंगे और एनहांस्ड हम यूज नहीं करेंगे। शो मोर सेटिंग्स यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना और एड एक्सटेंशंस का हमें कुछ नहीं करना। Save and continue, ad extension हम बाद में बना देंगे, अभी मैं नहीं बना रहा। अब देखो मेरा एड ग्रुप आ गया। अब आप एक चीज देखो, बाय डिफॉल्ट गूगल ने यहाँ पे दो कैटेगरीज बना दी, दो कीवर्ड टाइप यूज कर ले। पहला यूज किया गूगल ने Deepak Singh and then use किया गूगल ने फेसबुक एड्स, है ना। ये दो गूगल ने कैटेगरीज बना दी। अब मैं चाहूं तो मैं इन दो कैटेगरीज को यूज कर सकता हूं, राइट, इन दो कैटेगरीज को यूज कर सकता हूं, राइट। और यहाँ पे मैं लिख सकता हूं बिड। ये बेसिकली keywords हैं कि मैं इसके लिए कितना देना चाहता हूं और इसके लिए कितना देना चाहता हूं, कितने पैसे देना चाहता हूं, है ना। तो मैं यूज कर सकता हूं, कैटेगरी यहां से यूज कर सकता हूं, राइट। या फिर मैं क्या कर सकता हूं, एक ऑप्शन है देखो स्पेसिफिक वेब पेजेस। अगर मैं कैटेगरी यूज नहीं करना चाहता तो मैं यहां पे स्पेसिफिक वेब पेजेस डाल सकता हूं जो कि मैं टारगेट करना चाहता हूं, राइट। तो जो भी पेज है, से आ, ये मेरा होम पेज है, मैं इसे ही टारगेट करना चाहता हूं, तो ये मैं डालूंगा और यहां पे मैं ऐड कर दूंगा, राइट। अब देन मुझे लिखना है बिड, कि कितना मैं बिड करना चाहता हूं, राइट। तो यहां पे मैं क्या टारगेट कर रहा हूं, स्पेसिफिक वेब पेजेस। और यहां पे मैं क्या कर रहा था, यहां पे मैं गूगल ने मुझे ऑलरेडी रेकमेंड किया था, मैंने वो चूज किया था। यहां पे मैं कर रहा हूं स्पेसिफिक वेब पेजेस, या मैं क्या कर सकता हूं ऑल वेब पेजेस। मेरी वेबसाइट पे जितने वेब पेजेस हैं मैं सबको टारगेट कर सकता हूं। वहां से गूगल जो भी रेलेवेंट keywords है वो उठाएगा और गूगल एड बना देगा, ठीक है, तो सपोज करो यहाँ पे मैं स्पेसिफिक वेब पेजेस टारगेट नहीं कर रहा, तो मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूं। मैं सिंपल क्या करता हूं, जो गूगल ने मेरे को रेकमेंड की थी ये दो कैटेगरीज, और यहाँ पे मैं डिफॉल्ट बिड डाल देता हूं से चालीस रुपए, राइट। डिफॉल्ट बिड डाल दी मैंने, और अगर मैंने डिफॉल्ट बिड डाल दी तो मुझे ये बिड डालने की जरूरत नहीं। अगर मैं ये बिड डालना चाहता हूं, सपोज करो मैंने डाल दिया सिक्सटी रुपीज, तो गूगल से मैं क्या कह रहा हूं कि भैया मेरा डिफॉल्ट बिड तो है फोर्टी, बट इस वाले के लिए, इस थीम के लिए, इस कैटेगरी के लिए, इस कीवर्ड के लिए मेरा बिड है सिक्सटी, राइट। और इतना मैंने किया और देन मैं करूंगा सेव एंड कंटिन्यू। अब देखना आप जादू देखो, आपको यहां पे बस लिखना है डिस्क्रिप्शन, बाकी चीजें गूगल क्या करेगा, गूगल डायनामिकली खुद जनरेट कर देगा, आपको ये करने की जरूरत नहीं है। अगेन जैसे कि मैंने आपको पहले कहा था, dynamic search ads are not recommended, आपको कभी बनाने की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर आपके पास पैसे बहुत हैं, आपका बजट करोड़ों में है, आप पैसे वेस्ट करना चाहते हो, तब आप dynamic search ads बना सकते हो, नहीं तो आपको dynamic search ads नहीं बनाना। dynamic search ads से अच्छे रिजल्ट नहीं आते, बहुत ही खराब ट्रैफिक आता है, पैसे की वेस्टेज, राइट। तो यहां पे अब मुझे लिखना है just description and then save and continue, और ये मेरा एड डन है। ठीक है जी, सिंपल लिखा मैंने description one, description two and then save and continue. URL options आपको पता ही है, आप ट्रैकिंग टेम्पलेट जो मैंने आपको बताया था, आप अगर आप लगाना चाहो तो यहाँ पे लगा सकते हो। और सिंपल आपको क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू, बन गई आपकी dynamic search ad. अगेन हम dynamic search ad use नहीं करेंगे, बट जस्ट आपको पता होना चाहिए कि dynamic search ads होती क्या है और बनती कैसे है। ठीक है, इसी के लिए हमने किया dynamic search ads. Thank you so much for watching this lesson.